हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं साधना। आज मैं शकरकंदी को उबालने का तरीका बताने वाली हूँ। शकरकंदी दो प्रकार की आती है। यहाँ पर हमने गुलाबी शकरकंद ली है जो खाने में बहुत ही मीठी होती है और इसको आप कच्चा भी खा सकते हैं। यहाँ पर मैं शकरकंदी को दो तरीके से बॉईल करके बताऊँगी और आपको जो तरीका आसान लगे आप उस तरीके से बॉईल कर सकते हैं। शकरकंदी को आप पानी में बॉईल ना करें। पानी में डाल के बॉईल करने से शकरकंदी की जो मिठास होती है वो चली जाती है, इसलिए इसको हम भाप में पकाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक कढ़ाई ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें एक गिलास पानी डालना है और इसके ऊपर एक जाली वाली थाली रखनी है, इस तरह की, जो सभी के घर में होती है, आसानी से मिल जाएगी। और इसी के ऊपर शकरकंदी को रखना है इस तरह से। यहाँ पे मैंने जो शकरकंदी है वो 250 ग्राम लिया है। और शकरकंदी आप लेते समय एक चीज़ का ध्यान रखें, ज़्यादा बड़ा शकरकंदी नहीं लेना है क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है वो खाने में फिर अच्छा नहीं लगता है। मीडियम साइज़ का ही शकरकंद लें। और यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर लिया है और गैस का फ्लेम है वो आपको हाई रखना है। और एक थाली लेना है और इसको इसके ऊपर इस तरह से ढक देना है। आप इसके ऊपर जो भी थाली ले रहे हैं वो ध्यान रहे कि यहाँ पे जो है वो फिट होनी चाहिए, भाप नहीं निकलनी चाहिए, क्योंकि हम इनको क्या है भाप से पका रहे हैं। इस तरह से रख देते हैं और अब इनको मैं पकने देती हूँ। एक तो तरीका ये था और अब मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ। दूसरे तरीके के लिए यहाँ पे मैंने एक कुकर ले लिया है, इसमें एक गिलास पानी डालना है। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप यहाँ पे स्टैंड रख दें, अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो एक कोई कटोरी ले लें, उसको इस तरह से आपको रख देना है और इसके ऊपर आपको प्लेट रखना है इस तरह से, और इसी के ऊपर शकरकंदी को रख देंगे। इस तरह से शकरकंदी को सेट कर देना है इसमें। और अब हम इसको कुकर को बंद कर देते हैं और 2 सीटी आने तक हम इसको बॉईल कर लेंगे। और 2 सीटी आने पर हमारे शकरकंदी अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। तो आपको जो तरीका आसान लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं, आप उस तरीके से बॉईल कर सकते हैं। गैस का फ्लेम हाई रखना है।
अगर आपके पास बड़े साइज का शकरकंदी है तो उसे आप चाकू से बीच से काट लें तब उबालें, नहीं तो उसे उबालने में टाइम लगेगा। यहाँ पे 15 मिनट हो गए हैं और अब मैं यहाँ पे चेक कर लेती हूँ थाली हटा के शकरकंदी बॉयल हुए हैं या नहीं। आप इसको या तो लकड़ी से चेक कर सकते हैं, लकड़ी इसमें अंदर ऐसे चुभोकर, या फिर ऐसे कांटेदार चम्मच लेके इसको ऐसे अंदर को दबाना है। चम्मच आसानी से जा रही है, इसका मतलब है शकरकंदी बॉयल हो गया है। अब मैं गैस का फ्लेम है वो बंद कर दूंगी। और शकरकंदी बॉयल करने में यहाँ पे मुझे 15 मिनट लगे हैं। अब मैं शकरकंदी को एक प्लेट में निकाल लूँगी। यहाँ पे मैं एक शकरकंदी को तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, इसका जो कलर था वही कलर है और ये बहुत मीठे हैं क्योंकि इसको पानी में बॉयल नहीं किया है, भाप में बॉयल किया है। तो दोस्तों, आपको शकरकंदी बॉयल करने का तरीका कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.